करन जोहर मीडिया के सामने जतने खुश दिखते हैं वो उतने ठीक है नहीं करन जोहर ने रीसेंट इंटिव्यू में अपनी बिमारियों को लेकर खुल कर बात की है करन जोहर ने कहा कि एक टाइम ऐसा था जब उन्हें अपनी मेंटल हेल्थ के लिए डॉक्टर की सलाह लेनी पड़ी थी करन का कहना है कि सोशल मीडिया पर उनकी जो ट्रोलिंग होती है वो ठीक है उनकी sexuality के लिए लोग बात करते हैं उस पर conspiracies बनाते हैं वो भी ठीक है लेकिन जब उनके बच्चों के लिए गंदी भाशा का इस्तमाल किया जाता है और बच्चों की ट्रोलिंग होती है तो वो बात करन जोहर को हर्ट होती है कई बार वो इतने ज़ादा sensitive हो जाते हैं इन चीजों के कारण कि उन्हें anxiety attack आ जाता है करन ने बताया कि इस anxiety की problem उन्हें इतनी ज़ादा हो गई थी कि 5 साल पहले उन्हें डॉक्टर से सलाह तक लेनी पड़ी थी करन जोहर ने कहा कि इसके बाद मैंने सभी से बात करना शुरू किया और वहां से मुझे हलका महसूस होने लगा हाना कि अब ये ट्रोलिंग ये गंदे स्टफ मुझे प्रॉब्लम नहीं देते हैं मैंने इतने सालों में अपने आपको बहुत तयार किया है और अब एक थिक स्किन मैंने डेवलप कर ली है जिससे ये ट्रोलर्स या ये नेगिटिविटी मुझे तोर नहीं सकती करन जोहर ने ये जो खुलासा किया है ये बहुत ही चौका देने वाला है क्योंकि जब सुशान सिंग राजपूत की डेथ हुई थी तब उनके उपर इल्जाम लगे थे कि करन जोहर ऐसे हाल में किसी को ला देते हैं या जिस तरह की ग्रुपिजम जिस तरह का भेदभा वो इ आउटसाइडर्स डिप्रेशन में चले जाते हैं